नमस्कार मैं हूँ आकाश और आप देख रहे हैं NMF News पेट्रोल कमपनिया लगातार पेट्रोल और डीजल की जो कीमते हैं उसे बढ़ा रही है छे दिन तक लगातार पेट्रोल और डीजल की कीमते जो है वो बढ़ाई गई है जिसके बाद भुपाल में पेट्रोल बिकना ब सरसल हुआ ये कि पेट्रोल का जो दाम है वो 100 रुपे के पार हो गया अब बंद क्यों हुआ बंद इसलिए नहीं हुआ कि पेट्रोल का दाम बहुत ज्यादा हो गया हुआ ये कि पेट्रोल पंप पर जो डिस्प्ले लगे होते हैं जिस पर आप देखते हैं कि रेट आता है वो तीन अंकों का नहीं होता है यानि वो दो अंक तक होता है जैसे 99 तक वो हो सकता है लेकिन जैसे ही 100 होगा तो वो डिस्प्ले काम नहीं करेगा जिसके बाद पेट्रोल पम्प के मालिकों ने टैख किया कि वो पेट्रोल और डीजल की जो विक्री है उसको बंद कर देंगे लेकिन ये सब प्रीमियम पेट्रोल की बिक्री को बंद करने के लिए किया गया है यानि अभी प्रीमियम पेट्रोल की जो कीमत है वो 100 रुपे को पार कर गई है प्रीमियम पेट्रोल का दाम 100 रुपे प्रती लीटर से उपर पहुँच गया है और पेट्रोल पम्प की जो पुरानी मशीन है उनमें तीन डिजिट के डिस्प्ले काम नहीं कर पा रहे हैं जिसके बाद ऐसा तैक किया गया कि इसको बंद कर देते हैं अगर साधा पेट्रोल का दाम भी 100 रुपे लीटर तक पहुंच गया तो कई पेट्रोल पम्प बिकरी इसकी जो है वो बंद कर देंगे इधर कॉंग्रेस और अनिवेपक्षी दल पेट्रोलिय मुत्पाद के दामों में बड़ोतरी की लगतार आलोचना कर रहे हैं लगतार सरकार से इसके शिकायत कर रहे हैं कि ये क्या हो रहा है रगतार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते चले जा रहे हैं सरकार से इन पर में ततकाल इसको कम करने की वो लोग मांग कर रहे हैं और कह रहे हैं कि किसी भी तरीके से पेट्रोल और डीजल की जो कीमते हैं वो कम हो जाए पेट्रोलियम मंतरी धर्मेंदर प्रधान ने वो द्वार को संसद में कहा था कि पेट्रोलियम उत्पादों पर उत्पाद सुल्क घटाने का फिलहाल कोई विचार नहीं है यानि सरकार की तरफ से कोई रहत मिलती दिख नहीं रही है दाम बरने से मुंबई में पेट्रोल 95 रुपे प्रति लीटर के उपर पहुँच गया है दिल्ली में पेट्रोल 88.73 रुपे प्रति लीटर यानि करीब करीब पौने 89 रुपे और लोगों को लगता ही होगा चोकि चेंज की दिक्कत होती है रेज़की की दिक्कत होती है इसलिए 89 रुपे प्रति लीटर के हिसाब से डीजल जो है वो 89 रुपे 6 पैसे प्रति लीटर के हिसाब से मुंबई में पेट्रोल के भाव जो है अब 95 रुपे 21 पैसे हो गए है प्रति लीटर और 86 रुपे चन्नाई में जो है वो 90 रुपे 96 पै तो क्या लोगों को पेट्रोल मिलने में कोई परिशानी होगी यह इसलिए क्योंकि यही डिस्प्लेवाली दिकत जो भोपाल में है अगर यह बात डिली में हो जाएगी तो फिर डिली में इसको लेकर के कैसी इस्थिति होगी इस तरह कि तमाम समस्याओं का निवारण करने के के लिए डिली के पेट्रोल मालिकों ने तयार यहां शुरू कर दी है जिससे कि अगर डिली में पेट्रोल की कहीमतें सो रुपय प्रटी लीटर पहुंच जाए तो पेट्रोल पफप से लुगों को तेल मिलने में कोई परिशानी नहों, इसके लिए हर तरीके से तैयारी शुरू कर दी गई है, इस मामले में All India Petroleum Dealers Association ने बैटक की है, दिल्ली में तीनों कमपनियों के 398 पेट्रोल पंप हैं, वैसे अधिकतर में नई मशीने लगी हुई हैं, लेकिन कुछ पंप ऐसे हैं, जहां पेट्रोल की कीम लेकिन उम्मीद है कि सरकार इस पर ध्यान दे, और अगर पेट्रोल की किमता ही कम हो जाएंगी, तो फिर ये डिस्प्ले वाली जंजट भी अपने आप खत्म हो जाएगी